नमस्कार and welcome to all of you in global. दोस्तों, the Lancet का आप लोग ने नाम सुना होगा, काफ़ी पुराना ये आप लोग कह सकते हो वीकली मैगजीन है और अठारह सौ तेईस से ये पब्लिश किया जा रहा है, लंदन बेस्ड ये मैगजीन है और एक मेडिकल जर्नल है, यानी कि मेडिकल लाइन से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन होती है, लोगों के फिटनेस वगैरह हो गया या बीमारियों वगैरह से लेके जो इन्फॉर्मेशन होती है उस पर ये अपनी रिसर्च पब्लिश करता है। और दो हज़ार बाईस के लिए इसने हाल में ही एक रिपोर्ट पब्लिश किया, दो हज़ार बाईस के साल की ये रिपोर्ट है, उस समय का सर्वे वगैरह था पूरा, तो उसको लेके इसने हाल में एक रिपोर्ट पब्लिश की है जिसमें इसने बताया कि किस कंट्री के लोग कितने ज़्यादा फिट हैं या कितने ज़्यादा अनफिट है, आप लोग ऐसा कह सकते हैं। और इस रिपोर्ट में अगर आप लोग देखो ना तो इंडिया को लेके इसने एक बहुत ही बड़ी बात की है जो कि मैं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा शॉकिंग है। दरअसल इसका कहना है कि इंडिया में ऑलमोस्ट हर दूसरा पर्सन, यानी कि ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट एडल्ट्स, सिर्फ एडल्ट्स की यहाँ पर बात हो रही है, बहुत ज़्यादा ओल्ड एज के लोग यानी कि सिक्सटी से अबव लोग जो हैं उनकी, या और अट्ठारह से कम जो लोग हैं उनकी बात नहीं हो रही है, तो सिर्फ फिफ्टी परसेंट एडल्ट्स जो है वो अनफिट है इसका कहना। तो ये चीज़ आप लोग समझ ही पा रहे होगे कि कितनी बड़ी बात है ये, क्योंकि अगर आप लोग देखो ना यही वो लोग हैं, एडल्ट लोग ही जो होते हैं वो इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करते हैं, यही जॉब्स वगैरह करते हैं और सैलरी कमाते हैं। उसके बाद अगर आप लोग देखो तो इनसे छोटे लोग जो होते हैं, यानी कि अंडर एज के जो लोग होते हैं, अट्ठारह से कम एज के जो लोग होते हैं, उनकी केयरिंग करना हो गया या फिर अबव सिक्सटी की केयरिंग करना हो गया, वो यही लोग करते हैं। तो जब यही लोग अनफिट रहेंगे तो बाकी जो दूसरे एज ग्रुप के लोग हैं उनकी फिटनेस का हम लोग उतना आप लोग कह सकते हो कि बात कर ही नहीं सकते। इसी के बारे में डिटेल में मैं आप लोग को बताऊंगा, इंडिया के डाटाज आप लोग को बताऊंगा और इंडिया कहाँ स्टैंड करता है बाकी कंपेयर कंट्रीज़ के कंपैरिजन में, यह हम लोग देखेंगे, ग्लोबल डाटा देखेंगे, रीजन वाइज भी देखेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो अगर आप लोग देखो ना तो इस रिपोर्ट में सीधे ये बात नहीं की गई है कि किस कंट्री के लोग कितने ज़्यादा अनफिट हैं, कहाँ फिटनेस का लेवल कितना है, बल्कि इसमें बात की गई है कि किस कंट्री के लोग कितना ज़्यादा physical activity में इन्वॉल्व होते हैं। Physical activity in the sense exercise वगैरह करते हैं या फिर अपने काम को ही लेकर थोड़ा बहुत फिजिकली मूवमेंट कर ज़्यादा करते हैं वो लोग, तो उसकी बात की गई है। मेन यहाँ पर यह है कि physical activity की बात की गई है। और physical activity को लेकर अगर आप लोग को देखो ना तो डब्ल्यू एच ओ की अपनी डेफिनेशन भी है। डब्ल्यू एच ओ कहता है कोई भी ऐसा स्केलेटन मसल का मूवमेंट जिसमें एनर्जी का इस्तेमाल हो उसको physical activity कहते हैं। और डब्ल्यू एच ओ के स्टैंडर्ड भी हैं कि कम से कम इतना physical activity में एक एडल्ट को, एक पर्सन को इन्वॉल्व होना चाहिए। ये कहता है कि कोई भी पर्सन हफ्ते में हफ्ते में यहाँ पर बात हो रही है, पर वीक यहाँ पर बात हो रही है, अगर डेढ़ सौ से लेकर तीन सौ मिनट physical activity में नहीं इन्वॉल्व होता है, इतने मिनट की मॉडरेट exercise नहीं करता है, लेवल यहाँ पर मॉडरेट का मेंशन किया गया है, तो आप लोग कह सकते हो कि वो इनएक्टिव है और इतना अगर करता है तो वो एक्टिव कहलाएगा। तो ये डब्ल्यू एच ओ का स्टैंडर्ड है। फिर डब्ल्यू एच ओ ये भी कहता है कि अगर पचहत्तर मिनट के लिए भी कोई एग्रेसिव विगरसली exercise करता है, मॉडरेट लेवल से थोड़ा ऊपर हट के exercise करता है, तो वो भी एक्टिव एक्टिव कहलाएगा पर वीक में।
तो ये इसका स्टैंडर्ड है, ये इसका लेवल है। और इस रिपोर्ट में अगर आप लोग देखो ना तो इसी स्टैंडर्ड को लेके ये जो डेढ़ सौ मिनट का मिनिमम स्टैंडर्ड है, जो सर्वे है वो किया गया है कि कितने लोग इतनी भी फिजिकल मूवमेंट, physical activity में इन्वॉल्व होते हैं या नहीं। इंडिया के बारे में जैसा मैंने आप लोग को बता ही दिया कि यहाँ पर उनचास पॉइंट नौ परसेंट यानी कि ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट आप लोग कह लो, उनचास पॉइंट चार परसेंट है सॉरी, तो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट आप लोग कह सकते हो लोग जो है वो physical activity में इन्वॉल्व नहीं होते। और इंडिया को छोड़ के बाकी कंट्रीज़ का अगर आप लोग को देखना है तो ये मैप यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। इसमें एग्जैक्ट नंबर नहीं मेंशन किया गया, लेकिन एक कैटेगरी बनाई गई है कि पचास से लेके उनचास पॉइंट नौ परसेंट का जो ग्रुप है उसको अलग कर दिया गया, उसको यहाँ पर डार्क रेड से मेंशन किया गया है, उससे कम वालों को अलग कलर से यहाँ पर मेंशन किया है। तो सबसे ज़्यादा इस मैप में आप लोग को दिख रहा होगा जो इनएक्टिव लोग हैं, सबसे ज़्यादा कम जहाँ पर physical activity में इन्वॉल्व होते हैं वो आप लोग को यहाँ पर मिलेगा वेस्ट एशिया में। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सऊदी अरेबिया हो गया, यू ए ई हो गया, उसके अलावा आप लोग को कतर, कुवैत, क्यूबा, इराक, इन जैसी कंट्री जो है इसका में डार्क रेड से मिलेगा। यहाँ पर पचास परसेंट से ज़्यादा एडल्ट जो है वो physical activity में इन्वॉल्व नहीं होते हैं और सबसे ज़्यादा इनएक्टिव कंट्री है, आप लोग ऐसा इसको कह सकते हो। उसके अलावा साउथ कोरिया और क्यूबा में भी अगर आप लोग देखो तो यही लगभग हाल है। तो ये कुछ कंट्रीज़ है, टोटल दस ऐसी कंट्रीज़ हैं जिसमें आप लोग कह सकते हो कि पचास परसेंट से ज़्यादा लोग जो हैं वो physical activity, ये जो डेढ़ सौ मिनट तीन सौ मिनट का स्टैंडर्ड है इसमें भी इन्वॉल्व नहीं होते। यू ए ई में तो अगर आप लोग देखो ना तो ये परसेंटेज साठ से ज़्यादा है, लेकिन इसके अलावा कोई कैटेगरी ही नहीं क्रिएट की गई है पचास से लेकर साठ परसेंट के अलावा, तो उसको भी इसी में। उसके बाद सेकंड कैटेगरी आती है, इससे थोड़ा एक्टिव कंट्रीज़ की जो कैटेगरी आती है वो आती है आप लोग कह सकते हो फोर्टी से लेकर forty nine point nine percent वाली, इसमें आप लोग को मिलेगा इंडिया। जैसे कि मैंने आप लोग को बताया forty nine point four percent है इंडिया का, और ये आप लोग कह सकते हो सिर्फ पॉइंट फाइव परसेंट से इंडिया जो है वो इसमें बचा हुआ है, नहीं तो ये यू ए ई और कुवैत और सऊदी अरेबिया वाली कंट्री जो है उनकी कैटेगरी में ही होता। और एक बात और इंडिया को लेके इसमें ये की गई है कि दो हज़ार में अगर आप लोग देखो ना, ईयर टू थाउजेंड जो था उसमें इंडिया का ये जो परसेंटेज था ये twenty two point three percent, और आज अगर ये देखो तो जैसे कि मैंने आप लोग को बताया forty nine point four percent है। और अगर इसको लेके काम नहीं किया गया, इसके लिए अवेयरनेस नहीं फैलाई गई या फिर जो भी गवर्नमेंट के लेवल पे इनिशिएटिव जो है वो नहीं लिया गया, इसमें थोड़ा सुधार नहीं हुआ, तो दो हज़ार तीस तक ये fifty nine point nine percent का हो जाएगा, यानी कि ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट एडल्ट जो है इंडिया में वो इनएक्टिव कहलाएंगे, वो unfit कहलाएंगे। उसके अलावा जेंडर वाइज डाटा भी दिया गया है कि मेल और फीमेल में कितना अंदर अंतर है इंडिया को लेके। तो इंडिया में अगर आप लोग देखो ना तो मेल बयालीस परसेंट ऐसे लोग हैं जो इनएक्टिव है, और वो फीमेल को अगर आप लोग देखो, वुमेंस को देखो, एडल्ट वुमेंस को, तो सत्तावन परसेंट है। और ये गैप अगर आप लोग देखो तो बहुत ज़्यादा गैप है, ऑलमोस्ट फिफ्टीन परसेंट का ये गैप है। तो ये भी एक काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव चीज़ है, ये भी नहीं होना चाहिए। और इंडिया में चाहे आप लोग देखो तो पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, और भी इस तरीके की कंट्री जो हो गई, ये इसमें ये जो ट्रेंड है ये चलता है कि वुमेन जो है वो बहुत ज़्यादा हाउस होल्ड्स के काम में इन्वॉल्व होती है, इसलिए अपने पे ध्यान देने के लिए उनको ज़्यादा टाइम मिलता नहीं और हो सकता है इसी की वजह से ये हुआ होगा, ये जो परसेंटेज है वो आया होगा। इंडिया के कुछ नेबर्स की अगर हम लोग बात करें तो देखो इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान थोड़ा बेटर है इन दोनों से, लेकिन अफगानिस्तान को भी ले सकते हो, ईरान को भी आप लोग ले सकते हो। इनकी हालत लगभग सेम ही है, चाहे वो वुमेंस को लेके हो गया, वुमेंस को लेके ये थोड़ा और ज़्यादा ख़राब है इंडिया से, या और ओवरऑल चीज़ों को लेके अगर आप लोग देखो तो लगभग ऑलमोस्ट चीज़ें इनकी सेम ही हैं। लेकिन इंडिया के कुछ नेबर्स जैसे कि बांग्लादेश हो गया, भूटान हो गया, नेपाल हो गया, ये बहुत ही ज़्यादा बेटर है इंडिया से, चाहे वो ओवरऑल परसेंटेज को आप लोग देखो या फिर जेंडर बेसिस पे परसेंटेज इन कंट्रीज़ का आप लोग देख लें। सबसे फिटेस्ट कंट्री की अगर हम लोग बात करें कि कौन सी कंट्री ऐसी है जहाँ पर फिटनेस का लेवल ठीक ठाक है, वहाँ पर जो एडल्ट्स हैं वो अच्छे खासे आप लोग कह सकते हो एक्टिव physical activity में इन्वॉल्व होते हैं, तो मलावी एक कंट्री है जहाँ पर टू पॉइंट सेवन परसेंट जो लोग हैं वो केवल वही आप लोग कह सकते हो कि physical activity में इन्वॉल्व नहीं हो। टोटल पंद्रह कंट्री ऐसी हैं मलावी के अलावा जिसमें दस परसेंट से कम ये डाटा है, दस परसेंट या दस परसेंट से कम ये। ग्लोबली अगर हम लोग बात करें तो ऐसा कहना है इस रिपोर्ट का कि वन थर्ड लोग जो है वो इतने भी physical activity में इन्वॉल्व नहीं होते, यानी कि उनको सीधे आप लोग कह सकते हो वो अनफिट हैं। और और अगर हम लोग स्पेसिफिक बात करें तो थर्टी वन परसेंट का डाटा इसने दिया है, थर्टी वन परसेंट लोग ऐसे हैं जो कि अनफिट हैं। और स्पेसिफिक अगर बात करें तो वन पॉइंट एट मिलियन की बात की गई है, वन पॉइंट एट मिलियन जो लोग हैं वो इतने भी physical activity में इन्वॉल्व नहीं होते। रीजन वाइज भी हम लोग देख लेते हैं तो सबसे ज़्यादा अगर आप लोग देखो ना तो अनफिट रीजन जो है मैप पे, ग्लोबल मैप में, वो आप लोग को मिलेगा एशिया पैसिफिक और ये एशिया पैसिफिक की जो हाई इनकम कंट्रीज़ है वो, यानी कि इस एरिया में अगर आप लोग देखो ना तो यहाँ पर जो हाई इनकम कंट्रीज़ है सबसे ज़्यादा यहीं पर अनफिटनेस आप लोग को मिलेगा। सबसे कम physical activity में यहीं के लोग जो है वो इन्वॉल्व होते हैं, फोर्टी एट परसेंट यहाँ का डाटा। उसके बाद अगर आप लोग देखो तो साउथ साउथ एशिया वाला रीजन है, इंडिया बांग्लादेश वाला रीजन है फोर्टी फाइव परसेंट। उसके बाद आप लोग को मिलेगा लैटिन अमेरिका और कैरिबियन वाला एरिया और थर्टी सिक्स परसेंट यहाँ पर आप लोग को मिलेगा। क्यूबा भी यहीं पर आता है जो मैंने आप लोग को बताया पचास परसेंट से ज़्यादा है, उसमें thirty six point six percent यहाँ का वो है। फिर हाई इनकम वेस्टर्न कंट्रीज जो है वहाँ पर twenty seven point seven percent ये। तो ये पूरा चीज़ है, ये ये इतनी बातें इस रिपोर्ट में की गई है और भी बहुत कुछ कहा गया, लेकिन जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो मैंने आप लोग को बता दी यहाँ पर। Now India की जो अनफिटनेस का लेवल है इसके लिए कुछ रीज़न दिए जाते हैं, कुछ आप लोग कह सकते हो चीज़ें बताई जाती है कि क्यों इंडिया में अनफिटनेस इतना ज़्यादा एडल्ट्स लोगों में। और कई रिपोर्ट में ऐसा पढ़ रहा था तो तीन कॉमन चीज़ें जो है वो नोटिस की मैंने। सबसे पहले तो ये कहा जा रहा है कि इंडिया की जो फूड हैबिट है वो अच्छी नहीं है, उसमें कार्ब्स या फिर फैट्स का रोल जो है वो ज़्यादा है। और इसको देखो मैं पर्सनली एग्री नहीं कर सकता, आपके अलग विचार होंगे, क्योंकि अगर आप लोग देखो ना तो इंडिया में जितनी डाइवर्सिटी है उतना ही अगर आप लोग देखो तो फूड हैबिट में भी इंडिया की डाइवर्सिटी, तो उतना मैं नहीं एग्री करूँगा इस चीज़ को लेकर, लेकिन हो सकता है ये भी एक रीज़न हो। उसके अलावा इंडिया में कहा जाता है कि India one of the most depressed country है, यानी कि इंडिया में डिप्रेशन का लेवल बहुत ज़्यादा हाई है। और डिप्रेशन जब होता है ना तो देखो आदमी के चलने फिरने का भी मन नहीं करता, उसका सीधा इम्पैक्ट पड़ता है फिजिकल हेल्थ। तो ये एक रीज़न बताता है बताया जाता है। फिर जैसे जैसे इंडिया में अर्बनाइजेशन हो रही है, जैसे जैसे इंडिया ग्रो कर रहा है, ग्रीन कवर कम हो रहा है। तो ग्रीन कवर कम होता है तो कम्युनिटी के जो सेंस होती है वो कम होती है, और आप लोग कह सकते हो कि आ, उसके उसका भी असर पड़ता है मेंटल हेल्थ पे और साथ ही साथ फिजिकल हेल्थ। तो ये तीन चीज़ इसमें बताई जाती है। बाकी आपका इस पर क्या कहना है वो मेरे को बताइएगा कमेंट में। ये वीडियो मैं यहाँ पर करता हूँ।